हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल School Answer पर। स्टूडेंट्स, आज हम class 8 science का चैप्टर नंबर 4 dahan aur jwala, तो इसके जो question answer है उनका कंप्लीट डिस्कस है वो करने वाले हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि दहन की परिस्थितियों की सूची बनाइए। आपके पास जो भी दहन के लिए जो ईंधन है उसको दहन होने के लिए कौन कौन सी परिस्थितियां आवश्यक है वो आपको बतानी है। सबसे पहले आपको उस ईंधन का ऑक्सीजन के साथ संपर्क आवश्यक है। इसी के साथ जो भी ईंधन है उसका एक निश्चित ताप होता है जिस पर वो जलना प्रारंभ होता है, तो जो ज्वलनशील ताप है वो आवश्यक होता है। ये दो प्रमुख आवश्यकताएं होती है किसी भी ईंधन के दहन के लिए। तो आपको इसका आंसर लिखना है कि ईंधन है एक, सबसे पहले हमें क्या चाहिए, ईंधन जो ज्वलनशील पदार्थ होता है, इसके पश्चात पदार्थ के ज्वलनशील का जो तापमान है वो प्राप्ति की आवश्यकता होती है। इसी के साथ दहन के लिए आवश्यक क्या होती है, ऑक्सीजन। तो ये तीनों आवश्यक है किसी ईंधन के दहन के लिए। तो ये आपको इसका आंसर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, लकड़ी और कोयला है वो जलने के पश्चात वायु का क्या होता है, उनसे प्रदूषण होता है। क्यों होता है? क्योंकि लकड़ी और जो कोयले जो ईंधन है वो वायु की उपस्थिति में कंप्लीट दहन नहीं होते, मतलब अपूर्ण दहन होता है। और कोई भी ईंधन यदि वायु की उपस्थिति मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में यदि अपूर्ण दहन होता है तो वो प्रदूषण को फैलाता है। ये आपको माइंड में रखना है। नेक्स्ट है कि घरों में काम आने वाला जो द्रव ईंधन है वो कौन सा है, एलपीजी। ये हम सभी जानते हैं कि घरों में काम आने वाला जो द्रव ईंधन है वो कौन सा है, एलपीजी। नेक्स्ट है, जलना प्रारंभ होने से पहले ईंधन को उसके किस ताप तक गर्म करना आवश्यक है, ज्वलनशील ताप। अगर कोई ईंधन का ज्वलनशील ताप प्राप्त नहीं होता है तो वह नहीं जलता है। नेक्स्ट है कि तेल द्वारा जो उत्पन्न आग है उसको जल द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन कि समझाइए कि मोटर वाहनों में सीएनजी के उपयोग से हमारे शहरों का जो प्रदूषण है वो किस प्रकार से कम हुआ है। जैसा कि मैंने बताया था, अगर कोई ईंधन वायु मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में अगर पूर्ण दहन होता है तो वो हमारे वायु के लिए स्वच्छ ईंधन माना जाता है। अगर कोई ईंधन वायु मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में अपूर्ण दहन होता है तो वो वायु का प्रदूषण है वो फैलाता है। जबकि इसलिए हम जानते हैं कि सीएनजी जो है, सीएनजी है वो उसकी ऑक्सीजन की उपस्थिति में कंप्लीट दहन होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह हमारे शहरों का जो प्रदूषण है वो कम फैलाता है। तो इसका आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है कि मोटर वाहनों में जो ईंधन है, ईंधन के रूप में हम मुख्यतः क्या इस्तेमाल करते हैं, डीजल हो गया या पेट्रोल हो गया। अगर हम इनके स्थान पर किसका सीएनजी का उपयोग ले रहे हैं तो सीएनजी है वो सल्फर और जो नाइट्रोजन के ऑक्साइड है वो अल्प मात्रा में उत्पादित करती है। इसी के साथ पेट्रोल है वो जलने के दौरान बिना जले ही कार्बन के कण छोड़ता है जो दमा जैसे श्वास रोग उत्पन्न करते हैं, जबकि सीएनजी इस प्रकार का कोई कण नहीं छोड़ती है। इसलिए हम कह सकते हैं सीएनजी है वो स्वच्छ ईंधन है, क्योंकि सीएनजी है सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइडों को भी कम मात्रा में निकालती है और इसी के साथ यह किसी प्रकार के कार्बन के कण भी वायु में नहीं छोड़ती है। तो इस प्रकार से यह वायुमंडल में प्रदूषण को भी कम फैलाती है। तो इस प्रकार से आपको इसका आंसर लिखना है। नेक्स्ट है कि ईंधन के रूप में एलपीजी और लकड़ी की तुलना कीजिए। तो जैसा कि मैंने बताया था एलपीजी है वो एक स्वच्छ ईंधन है और लकड़ी है वो स्वच्छ ईंधन नहीं है, क्योंकि अगर ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब इनका दहन होता है तो लकड़ी का तो अपूर्ण दहन होता है और एलपीजी का पूर्ण दहन होता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो धुआं और अन्य प्रदूषक है वो एलपीजी से तो नहीं निकलते हैं, जबकि लकड़ी है उससे धुआं और अन्य प्रदूषक पदार्थ भी निकलते हैं, क्योंकि इसका दहन पूर्ण नहीं होकर अपूर्ण होता है। इसी के साथ ऊष्मीय मान है वो भी एलपीजी का बहुत अधिक होता है लकड़ी की तुलना में। इस कारण से यह एलपीजी एक स्वच्छ ईंधन है और लकड़ी है वो अस्वच्छ स्वच्छ ईंधन नहीं है। इस प्रकार से आपको इसका आंसर लिखना है। अब नेक्स्ट है आपका कि कारण बताइए। किसका कारण बताना है कि विद्युत उपकरण से संबंधित आग पर नियंत्रण पाने हेतु जल का उपयोग है वो नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है? क्योंकि हम जानते हैं अगर कोई विद्युत उपकरण है उस पर अगर आग लगी है और उस पर अगर हम जल डालते हैं तो जल एक चालक की तरह व्यवहार करे और चालक की तरह व्यवहार करेगा, उसके कारण हमें करंट आने की संभावना रहती है। इसलिए सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपको जो विद्युत है उपकरण है उनकी जो सप्लाई आ रही है उसको काटने का प्रयास करना चाहिए और इस आग को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड है वो एक कंबल की तरह व्यवहार करेगी और जो आग है उसका ऑक्सीजन के साथ संपर्क तोड़ देगी और वो आग बुझाने में सफल होगी। इसलिए इसका आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है, यदि विद्युत उपकरणों में आग लगी हो तो जल है वो विद्युत का चालन कर सकता है और आग बुझाने वाला है उसी को ही हानि पहुंचा सकता है। इसलिए विद्युत उपकरण से संबंधित आग पर नियंत्रण पाने हेतु जल का उपयोग नहीं किया जाता है। नेक्स्ट है आपका कि एलपीजी है वो लकड़ी से अच्छा घरेलू ईंधन है। जैसा कि मैंने बताया था, क्यों है एलपीजी घरेलू ईंधन बढ़िया, क्योंकि एलपीजी है वो उसका पूर्ण दहन होता है, वो पर वायु में किसी प्रकार से कोई भी कण है वो कार्बन के नहीं छोड़ती है और ज्वल इसका ऊष्मीय मान है वो भी काफी ज्यादा अधिक होता है लकड़ी की तुलना में, इसलिए यह एक स्वच्छ ईंधन होता है। तो इसका आंसर लिखना है कि लकड़ी जलाने पर धुआं और अन्य प्रदूषक निकलते हैं, जिससे क्या है प्रदूषण और स्वास्थ्य की हानि होती है, जबकि एलपीजी से हानिकारक गैसें नहीं निकलती है। यह एक स्वच्छ ईंधन है, इसका ऊष्मीय मान भी लकड़ी से बहुत अधिक होता है, इसलिए एलपीजी है वो लकड़ी से अच्छा घरेलू ईंधन होता है। तो इस प्रकार से आपको इसका आंसर लिखना है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कागज है वो स्वयं है वो तो सरलता से आग पकड़ लेता है, जबकि एल्यूमिनियम पाइप के चारों ओर जब लपेटा गया कागज हो वो कागज का टुकड़ा आग नहीं पकड़ता है। क्यों नहीं पकड़ता है? हम जानते हैं कि जिस पदार्थ का ज्वलन ताप जितना कम होता है वह उतनी ही जल्दी आग पकड़ता है। अब हम देखते हैं कि कागज है उसका ज्वलन ताप काफी कम होता है, इसलिए इसे गर्म करने पर यह सरलता से आग पकड़ लेता है। परंतु एल्यूमिनियम पाइप के चारों ओर लिपटे कागज को गर्म करने पर हमें उष्मा है वो चालन द्वारा पाइप से निकल जाती है, अतः ताप है वो कागज के ज्वलन ताप तक नहीं पहुंच पाता है, इसलिए वह आग नहीं पकड़ पाता है। तो इस प्रकार से आपको इसका आंसर लिखना है। नेक्स्ट है कि ईंधन के ऊष्मीय मान को किस मात्रक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। हम जानते हैं किस मात्रक द्वारा, किलो जूल पर केजी द्वारा हम ईंधन का जो ऊष्मीय मान है उसको प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है कि समझाइए CO2 किस प्रकार आग को नियंत्रित करती है। जैसा कि मैंने बताया था, अगर किसी स्थान पर आग लग जाती है तो उस आग का ऑक्सीजन से संपर्क तोड़ना आवश्यक है। अगर हम उसका ऑक्सीजन से संपर्क तोड़ देंगे तो वह आग बुझ जाएगी। इसके लिए हम क्या करते हैं, CO2 का प्रयोग करते हैं। CO2 क्या करती है, उस पर आग पर एक कंबल की तरह व्यवहार करती है, मतलब आग का ऑक्सीजन से संपर्क तोड़ने का कार्य कौन करती है, CO2, जिसके कारण से हम कह सकते हैं कि CO2 द्वारा हम आग को नियंत्रित कर सकते हैं। तो इसका आंसर आपको यह लिखना है कि ऑक्सीजन से बाहरी होने के कारण CO2 है वो आग को एक कंबल की तरह लपेट लेती है। इससे जो ईंधन है और उसका ऑक्सीजन के साथ जो संपर्क है वो टूट जाता है और अतः आग पर नियंत्रण हो जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि हरी पत्तियों के ढेर को जलाना कठिन होता है, परंतु सूखी पत्तियों में आग आसानी से लग जाती है, समझाइए। सिंपल साइज का है, कारण क्या कि हरी पत्तियों में नमी है वो सूखी पत्तियों की तुलना में बहुत अधिक होती है, इसी के कारण इसका जो ज्वलन ताप है वो भी बहुत अधिक होता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि हरी पत्तियों में जो आग है वो लगने में बहुत अधिक समय लगेगा, अतः उनको जलाने में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, बाकायदा सूखी पत्तियां है वो इजीली जल जाएगी। इसका आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है कि हरी पत्तियों में काफी मात्रा में नमी होती है, इनका ज्वलन ताप भी अधिक होता है, इसलिए इनको जलना कठिन होता है, जलाना कठिन होता है। परंतु सूखी पत्तियों में नमी नहीं होती है और इनका ज्वलन ताप भी कम होता है, इसलिए इनमें आग है वो आसानी से लग सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोने और चांदी को पिघलाने के लिए जो स्वर्णकार है वो ज्वाला के किस क्षेत्र का उपयोग करते हैं और क्यों? तो स्वर्णकार है वो ज्वाला के किस भाग का, सबसे ऊपरी भाग जो होता है वहां ज्वलन ताप सबसे अधिक होता है, इस कारण से वहां का जो ताप है वो सोने और चांदी को पिघलाने के लिए सबसे अच्छा माना जाता है, अत्यधिक होता है, इसलिए वो सबसे अच्छा तापमान माना जाता है। तो इसलिए इसका आंसर लिखना है कि सोने और चांदी को पिघलाने के लिए जो स्वर्णकार है वो ज्वाला के सबसे बाह्य क्षेत्र का उपयोग करते हैं, क्योंकि इस क्षेत्र में इसका मुख्य रीजन मैंने बताया था क्या है कि पूर्ण दहन होता है। ज्वाला का पूर्ण दहन जिस स्थान पर होता है वो ज्वाला पिघलाने के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। तो अतः यह सबसे क्षेत्र है वो सबसे गर्म होता है। नेक्स्ट है आपका कि एक आपको न्यूमेरिकल दिया हुआ है कि एक प्रयोग में आपको 4.5 kg आपको ईंधन का पूर्णतया दहन किया गया है और उत्पन्न जो उष्मा का तापमान है वो माप है वो 1,80,000 किलो जूल था। तो ईंधन का उष्मीय मान आपको बताना है। तो उष्मीय मान की आपको विमा पता हो तो आप इसको सोल्व कर सकते हो। विमा क्या है, किलो जूल पर केजी इसका मात्रक होता है। तो आपको 1,80,000 में आपको 4.5 का डिवाइड कर देना है, तो आपके पास आएगी 40,000 किलो जूल पर केजी आपके पास आ जाएगा उष्मीय मान। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन कि क्या जंग लगने के प्रक्रम को दहन कहा जा सकता है, विवेचना कीजिए। तो हम कहेंगे कि नहीं, क्योंकि जो जंग लगने की जो प्रोसेस है वो बहुत ही स्लो प्रोसेस है, जबकि जो दहन की जो प्रोसेस है वो फास्ट प्रोसेस है। इसलिए हम कह सकते हैं कि जंग लगने वाली जो प्रोसेस है उसको दहन नहीं कहा जा सकता। तो इसको आपको इस प्रकार से लिखना है कि जिस कि जंग लगना एक मंद अभिक्रिया है, क्योंकि इसमें लोहा है वो ऑक्सीजन और नमी से अभिक्रिया करता है तथा बहुत कम उष्मा है वो उत्पन्न होती है। जबकि जो दहन है वो एक तीव्र अभिक्रिया है जिसमें जो पदार्थ है वो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है और अत्यधिक उष्मा है वो उत्पन्न होती है। नेक्स्ट आपके क्वेश्चन है कि आबिदा और रमेश ने एक प्रयोग किया जिसमें बीकर में रखे जल को गर्म किया गया। आबिदा ने बीकर को मोमबत्ती है वो बीकर को मोमबत्ती ज्वाला के पीले भाग के पास रखा, जबकि रमेश ने बीकर को ज्वाला के सबसे बाहरी भाग के पास रखा। तो किसका पानी कम समय में गर्म हो जाएगा? जैसे मैंने अभी स्वर्णकार का जो आपको एग्जाम्पल बताया था, वो सोने और चांदी को उसके ज्वाला के सबसे बाहरी भाग पर गर्म करता है, क्योंकि वहां जो दहन है वो पूर्णतया दहन होता है। इसलिए हम कहेंगे जो रमेश का जो बीकर है, क्योंकि वह किस भाग के पास रख रहा है, सबसे बाहरी भाग के पास बीकर को ले जा रहा है, तो वह उस रमेश का बीकर है वो जल्दी कम समय में गर्म हो जाएगा। तो इसका आंसर हम लिखना है कि हम जानते हैं कि ज्वाला के सबसे बाहरी भाग में पूर्ण दहन होता है, अतः यह सबसे गर्म होता है, इसलिए रमेश का पानी कम समय में गर्म हो जाएगा। स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि फ्यूचर में इसी प्रकार के वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। Thank you so much.